हेलो फ्रेंड वेलकम तो माई यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रोप पर तो फ्रेंड आज हम विसक्स करेंगे क्लास नाइन में चैप्र शिक्स लाइन एंगल्स का थियरूम 6.8 बोला किया if a side of a triangle is a produce ठीक है मान लोग को triangle है जिसकी किसी भी एक side को produce किया जाता है यह मान लोग मेरा triangle P, Q, R है ठीक है मैं produce कर दिता हूँ जैसे की Q, R को मैंने produce कर दिया then the exterior angle, exterior angle कौन सा होगा यह वाला, so is a formed is equal to the sum of the other two interior opposite angle देखो अंदर वाले दोनों angle होगी, अब angle इसमें तीन है, एक, दो, तीसरा यह है कोशन में clearly बोला गया, opposite लेना है, मतलब यह वाला जो angle है, इसके साथ वाला angle नहीं लिया जायागा opposite लिया जायागा, यह वाला angle और यह वाला angle, बोले यह गया है कि इन दोनों angle का sum equal है, इस वाले angle के, ठीक है, यह हमें proof करना है, ठीक है friend तो given है मेरे पास सबसे पहले, given दिया है, triangle PQR, तेरबुच PQR में, ठीक, अब given तो सिरफ इतने triangle है prove करना है, true prove, सिद करना है, सिद करना है, कि angle P और angle Q का sum equal है, जैसे कि मालों इसको S दे दिया, triangle P, R, S के, इसके equal है, इनको, इसको short में समझने का मतलब यह कर लेते हैं, angle 1, इसे angle 2, और इसे angle 3, कि angle 1 और 2 का sum equal angle 3 के, यह proof करना ज़ाद आसान होगा, ठीक है, यह में proof करना है, तो इसे proof करने के लिए, friend, मैं दो अलग-अलग statement का use करूँगा, पहली statement, कि यह मेरा triangle है, इसका नाम P, Q, R, इसका number 1 माल लिया, इसे 2 दे दिया, तीन use कर चुका हो, तो इसे number देता हूँ, 4, ठीक है friend, मैंने देखा, in triangle P, Q, R, तेरे बुज, P, Q, R में, तीनों का जोड, angle 1, प्लस angle 2, प्लस angle 4, तीनों का जोड़ कि इसके बराबर होगा, एक सबस्थी, ठीक है, reason में आयागा, angle, sum, property, ठीक है, हिंदी मैं बोलेंगा, इसको, कोण, योग, गुण धरम से, कोण, योग, गुण धरम से, इसे number मान लिया, मैंने 1, ठीक है friend, जैसे मैंने इसको number 4 माना है, इस वाले angle को, ठीक है, दुबारे से मैंने इसके इसके इसको, यह मेरी line अप P, यह R, यह Q, और यह S, यहाँ angle 3 है, यहाँ angle 4 है, एक line के अगर दो टुपड़े हों, दोनों का सम कितना होगा, 180 degree, reason में linear pair, वोले तो, रेखे की योग में, क्योंकि एक सीधी line, 180 degree के equal होती है, angle 4, प्लैस angle 3, बराबरों के एक सीधी, reason में आजाएगा linear pair, linear pair, यानि के रेखे की योग में, रेखे की योग में, ठीक है फ्रेंट, तो इसे नमबर माले दो, इन तीनों का जोड़ भी एक सीधी के बराबर है, इन दोनों का जोड़ भी एक सीधी के बराबर है, तो मैंने ल 2 से, इन तीनों का जोड़ एक सीधी के बराबर, इन दोनों का जोड़ एक सीधी के बराबर, तो मैंने दोनों को equal कर दिया, 1 प्लस 2 प्लस 4, तीनों का जोड़ इनके equal है, 4 प्लस 3 के, तो देखो फ्रेंट, 4 इदर भी आ रहा, 4 इदर भी आ रहा, दोनों तरह 4 आ रहा, तो 4 से फूर को प्लाइस की Earth इतना करने के बाद एंगल ववन और TWO दोनों का जोर किसके बराबर आ गया गया एंगल 3 के बराबर आ गया और यहीं हमें प्रूफ करना था कि एंगल one plus two किसके बराबर हो गांगल था है उस उचनल हो चुका था है तो मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर ओके बाई बाई थेंक्यू